कौन सी बाइक लेटेस्ट लॉन्च हुई है, कौन सी बाइक नई आने वाली है, किसमें ज़्यादा पावर है, कौन सी ज़्यादा भागती है, ये सब जानने के साथ साथ आपको ये भी जानना जरूरी है कि कौन सी बाइक में कौन सी टेक्नोलॉजी कंपनी ने यूज करी है और कौन सा कूलिंग सिस्टम यूज करा है और कौन सा कूलिंग सिस्टम ज़्यादा बेहतर होता है। वेलकम बैक एवरीवन, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कूलिंग सिस्टम्स के बारे में। आपने बहुत सारी बाइक्स देखी होंगी जिसमें air cooled सिस्टम मिलता है, liquid cooled आता है और एक में ऑयल कूलिंग भी देखने को मिलती है। और SR Motoworld का हमेशा से यह मोटिव रहता है कि हम वीडियो को शॉर्ट रखें, वीडियो को जल्दी जल्दी कवर करें और आपको कम डेटा आपका खर्च हो, ऑडियंस का कम डेटा खर्च हो, कम टाइम खर्च हो और भरपूर नॉलेज आप लेकर जाएं। लेकिन इस वीडियो में आप सिर्फ नॉलेज ही नहीं लेके जाने वाले हैं, इस वीडियो में आपको यह भी फायदा मिलेगा कि अगर आप बाद में अपनी नेक्स्ट मोटरसाइकिल खरीदेंगे तो ये टेक्नोलॉजीज आपके लिए, ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी, जिससे आप इजीली डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सी मोटरसाइकिल आपके लिए ज्यादा बेहतर है, एयर कूलिंग आपके लिए ज्यादा सही रहेगी या लिक्विड कूलिंग ज्यादा सही रहेगी। तो आइए आज हम बात करते हैं कूलिंग सिस्टम्स के ऊपर। काफी लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि हमें इंडस्ट्री में जॉब करनी है तो हम अपनी नॉलेज को कैसे इंप्रूव करें। तो अब आपके पास एक ऑप्शन है जहां पर आपको इन सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। जी हां, unacademy ऑर्गेनाइज कर रहा है स्पेशल क्लासेस जहां पर आप मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट से मिल पाएंगे। ये स्पेशल क्लास unacademy ने ऑर्गेनाइज की है ताकि आपको सही गाइडेंस मिले और आप सही डोमेन सेलेक्ट करके अपने स्किल डेवलपमेंट पर फोकस कर पाएं। unacademy स्पेशल क्लास आपको हेल्प करेगी फ्यूचर गाइडेंस के लिए और जो स्क्रीन पर इस वक्त आप ब्रांड्स देख रहे हैं इन्हीं ब्रांड्स में से हो सकते हैं वो इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट्स जो कि आपकी हेल्प करेंगे फ्यूचर गाइडेंस में। तो अगर आप अपने engineering स्किल्स को इंप्रूव करना चाहते हैं तो जल्दी से एनरोल करिए स्पेशल क्लास में, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने कन्वेंशनल कूलिंग सिस्टम के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है air cooling system. Air cooling system में ऑब्वियसली आपको नाम सुन के पता चल रहा है कि हवा से जो है engine को कूल किया जाता है, क्योंकि गाड़ी जब चलती है तो engine पे हवा लगती रहती है और उससे जो है engine कूल होता रहता है। तो एयर कूलिंग सिस्टम्स कंपनी क्यों देती है? ज्यादातर ये हमें छोटी मोटरसाइकिल्स में देखने को मिलती है, कम्यूटर बाइक्स में सौ सीसी, डेढ़ सौ सीसी, दो सौ सीसी में एयर कूलिंग सिस्टम देखने को मिलता है। royal enfield की आप बात छोड़ दें कि साढ़े तीन सौ में भी मिलता है, क्योंकि वो engine जो है वो अलग डिजाइन है, हाई रेविंग engine नहीं है, वो हाई हीट जनरेट नहीं करते हैं। लेकिन जो छोटे engine से, कम्यूटर engine से, कंपनी उन्हीं में ऑयल कूलिंग सिस्टम देती है। और ऑयल कूलिंग सिस्टम ऐसे काम करता है कि जो मेन हीट होती है वो कंबशन चैम्बर के आसपास प्रोड्यूस होती है, तो वहां पर कंपनी फिन्स दे देती है engine के। जो फिन्स हैं वो हीट को डिसिपेट करते रहते हैं बाहर की तरफ एनवायरनमेंट में, और जो गाड़ी जब चलती है तो उससे जो हवा engine के ऊपर लगती है तो वो फिन्स के अंदर तक जाती है और फिन्स को ठंडा करती जाती है। तो हीट engine की फिन्स में आती है और फिन्स जो है हवा से ठंडे होते रहते हैं। कुछ इस तरीके से कितनी आसानी से सिंपली ये एयर कूलिंग सिस्टम काम करता है और इसी सिंप्लिसिटी की वजह से कंपनीज जो है इनको छोटी मोटरसाइकिल्स में, सस्ती मोटरसाइकिल्स में यूज करती हैं ताकि ज्यादा प्राइस ना बढ़े, कॉस्ट इफेक्टिव रहे मोटरसाइकिल, और ये बहुत आसानी से सिंपली डिजाइन हो जाते हैं। जैसे कि जितनी आसानी से मैंने आपको बता दिया उतनी आसानी से तो डिजाइन नहीं होते, पर हाँ इंजीनियर्स की लैंग्वेज में आसानी से ही ये डिजाइन हो जाते हैं। तो एयर कूलिंग सिस्टम का सबसे पहला फायदा यह है कि ये इजी टू मेंटेन है और इजी टू सर्विस है। एयर कूलिंग में आपको कोई सर्विस करने की जरूरत नहीं है, बस engine के फिन्स को क्लीन करते रहिए और आपकी जो कूलिंग है वो engine के अंदर बनी रहेगी। अब जिस तरीके से मैंने आपको बता दिया कि ये सिंपल है, इजी टू मेंटेन है, कॉस्ट इफेक्टिव है, सस्ते में डिजाइन हो जाता है, उसी तरीके से इसके कुछ नुकसान भी हैं। और वो नुकसान ये है कि एयर कूलिंग जो है वो उतनी एफिशिएंट नहीं होती, इसलिए कंपनी छोटी मोटरसाइकिल्स में देती है, बड़ी मोटरसाइकिल्स में एयर कूलिंग आपको कभी देखने को नहीं मिलेगी। जिसमें कंपनी को पता है कि ये engine हाई हीट प्रोड्यूस करेगा, उसमें कंपनी एयर कूलिंग गलती से भी नहीं देगी, क्योंकि कंपनी उसको डिजाइन करके शोरूम से बाहर निकालेगी और वहीं पे engine जो है उसका सीज हो जाएगा, क्योंकि engine का सबसे बड़ा दुश्मन होता है क्या, ओवर हीटिंग, जो कि मैं हमेशा अपनी वीडियोस में बोलता हूं। अब बढ़ते हैं हम ऑयल कूलिंग की तरफ। कुछ मोटरसाइकिल्स oil cooled भी हमें देखने को मिलती हैं। अब कुछ लोग ये बात भी बोलते हैं कि ये air cooled और oil cooled एक ही चीज होती है, ये अलग-अलग नहीं होती, क्योंकि एयर कूलिंग में भी बाहर से तो engine पर हवा पड़ रही है, मगर अं-, अंदर जो engine है वो ऑयल से ही कूल हो रहा है। पर यह बात थोड़ी सी यहां पर गलत हो जाती है, वो इसलिए क्योंकि ऑयल कूलिंग सिस्टम जो है वो कंप्लीटली डिफरेंट हो जाता है और एयर कूलिंग जो है वो कंप्लीटली डिफरेंट है, और दोनों अपने नामों की रिस्पेक्ट करते हैं। एयर कूलिंग हवा से ही कूल होता है और oil cooled जो रहता है वो ऑयल से भी कूल होता है, हवा से भी कूल हो जाता है। तो ऑयल कूलिंग सिस्टम में क्या है कि कंपनी एक radiator देती है छोटा सा, जिसमें फिन्स लगे रहते हैं, तो वो फिन्स जो है वो कूल करते हैं, जैसे कि radiator हमें देखने को मिलता है काय में, लिक्विड कूलिंग सिस्टम में। वैसे ही कंपनी oil cooled मोटरसाइकिल्स में भी वैसा radiator देती है, तो इसलिए ऑयल कूलिंग और एयर कूलिंग अलग-अलग होती है। अब ऑयल कूलिंग कैसे काम करती है यह भी मैं आपको बता देता हूं। तो ऑयल कूलिंग भी एक सिंपल कूलिंग सिस्टम है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। ऑयल कूलिंग में engine के अंदर ऑयल तो सर्कुलेट होता ही रहता है, ऑयल को जो है पाइप्स के थ्रू बाहर निकाला जाता है और पाइप्स जो है वो सीधा जाते हैं ऑयल कूलर की तरफ, जो radiator ऑयल का लगा रहता है। radiator में बहुत पतले पतले से फिन्स रहते हैं जो कि लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट जिसमें से ऑयल फ्लो करता है, और जैसे जैसे उसमें से ऑयल फ्लो करता जाता है वैसे वैसे उस पर हवा भी लगती जाती है, क्योंकि आपकी मोटरसाइकिल रनिंग कंडीशन में रहती है। तो जब उस पर हवा लगती है तो वो जो ऑयल है वो ठंडा होता जाता है और वो ऑयल ठंडा होकर वापस engine के अंदर जाता रहता है। तो कुछ इसी तरीके से ऑयल कूलिंग काम करती है और ये भी काफी सिंपल सा प्रोसेस है। एक दो पाइप कंपनी लगा देती है, जो कि एक पाइप होगा engine से ऑयल बाहर निकालने का radiator की तरफ और दूसरा पाइप होगा ऑयल कूलर से engine के अंदर ऑयल वापस भेजने का। That's it. ऑयल कूलिंग जो है वो बहुत सिंपल तरीके से काम करती है। अब देखिए ऑयल कूलिंग की अगर हम बात करें तो ऑयल कूलिंग जो है वो एयर कूलिंग और लिक्विड कूलिंग के बीच का कूलिंग सिस्टम है। लिक्विड कूलिंग बहुत ही अच्छे से engine को कूल रखता है और air cooled जो है वो कुछ ठीक ठाक काम कर पाता है, लेकिन जो oil cooled है वो air cooled से बेहतर रहता है पर liquid cooled के नीचे ही रहता है। तो इस तरीके का ऑयल कूलिंग सिस्टम रहता है। तो कुछ 200, 250 से 500 सीसी तक की कुछ मोटरसाइकिल्स रहती हैं जहां पर कंपनी को ऐसा लगता है कि ये हीट ज्यादा प्रोड्यूस कर सकते हैं पर हमें लिक्विड कूलिंग की भी जरूरत नहीं है, इतनी हीट प्रोड्यूस नहीं करेंगे, तो वहां पर कंपनी जो है ऑयल कूलिंग सिस्टम दे देती है, क्योंकि ऑब्वियसली ऑयल कूलिंग सिस्टम भी लिक्विड कूलिंग के कंपेरिजन में तो कॉस्ट इफेक्टिव ही रहता है। ऑयल कूलिंग सिस्टम में thermostat नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, सिर्फ ऑयल जो है वो फ्रीली फ्लो करता रहता है engine के अंदर। अब हम बढ़ते हैं अपने सबसे अच्छे कूलिंग सिस्टम की तरफ और वो है लिक्विड कूलिंग। लेकिन लिक्विड कूलिंग में आप यहाँ वीडियो मत बंद कर देना कि मैं बताऊंगा कि वो लिक्विड कैसे coolant जो है वो ठंडा करता है engine को। मैं आपको ये तो बताऊंगा कि coolant ठंडा करता है, लेकिन मैं आपको ये भी बताऊंगा कि coolant कैसे फ्लो करता है engine के अंदर, किस स्पीड से फ्लो करता है और कौन सी चीज उसका फ्लो रोकती है और कैसे engine का टेम्परेचर मेंटेन रहता है, ऐसा नहीं बढ़ता घटता नहीं रहता बार बार। तो ये भी मैं आपको बता दूंगा, सब चीजें वीडियो में बने रहिए। तो लिक्विड कूलिंग पे हम चलते हैं। तो लिक्विड कूलिंग में ऑब्वियसली एक लिक्विड डलता है जिसको हम पता है, हमें सबको coolant डलता है, जैसे कि कार्स में होता है वैसे ही वो सिस्टम बाइक्स में दे दिया है कंपनी ने, जिसमें लिक्विड कूलिंग सिस्टम है, मानी कि उसमें coolant डलेगा। अब ये जो coolant है इसका काम ये रहता है कि ये engine से फ्लो करता है radiator तक, जो बाहर बड़ा वाला radiator लगा रहता है जिससे engine कूल होता है उसमें ये फ्लो करता है और ये engine से radiator, radiator से engine, ऐसे ऐसे गोल गोल घूमता रहता है coolant. अब ये घूमता कैसा है, इसके लिए कंपनी लगाती है waterpump. जो waterpump है engine की शाफ्ट से जैसे हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं waterpump भी स्टार्ट हो जाता है और waterpump जो है वो coolant को घुमाना शुरू करता है। उसमें इंपेलर शाफ्ट होती है जो कि coolant को पूरे अंदर सिस्टम में रोटेट करती रहती है। अब coolant का काम यह रहता है कि engine के अंदर जितनी भी हीट प्रोड्यूस हो रही है उस हीट को coolant अपने अंदर समा लेता है और coolant जैसे ही घूमता है radiator की तरफ तो radiator पे हवा लगती रहती है और उसमें बहुत पतले पतले फिन्स होते हैं, तो radiator में लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट जो है coolant फ्लो करता है और जैसे जैसे वो फ्लो धीरे धीरे करता जाएगा वहां पे हवा लगती जा रही है, वो coolant ठंडा होकर वापस engine की तरफ आता है, फिर गर्मी अपने अंदर समाता है, फिर radiator में जाता है, वहां पे ठंडा करता है। लेकिन ये प्रोसेस तभी चलता है जब thermostat खुल जाता है। thermostat एक वॉल्व रहता है अंदर, जिस वॉल्व के खुलने से ही coolant का फ्लो शुरू होता है। तो अब आपका ये कहना होगा कि वॉल्व क्यों देती है कंपनी, engine तो हर वक्त स्टार्ट होने पर गर्म ही होगा, लेकिन कंपनी ये वॉल्व इसलिए देती है, मैं आपको बता देता हूं। इस वॉल्व का काम यह रहता है कि इसके अंदर वैक्स रहता है और जो भी डिग्रीज इस वॉल्व पे लिखी रहेगी, जैसे 80 डिग्रीज, 71 डिग्रीज, जो भी कंपनी thermostat वॉल्व उस डिग्रीज का लगाएगी उतने डिग्रीज पर वो वैक्स जो है पिघल जाएगा और वो वाल्व जो है वो खुल जाएगा और जैसे ही वो वाल्व खुलेगा तो coolant का फ्लो engine से radiator में स्टार्ट हो जाएगा। तो अब आप ये सोचेंगे कि कंपनी वॉल्व क्यों देती है, ये वाल्व देने से अच्छा बेटर तो यह है कि coolant खाली घूमता रहा engine के अंदर। तो कंपनी ये वाल्व इसलिए देती है कि अगर ये वाल्व नहीं देंगे तो engine अपने ऑप्टिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर तक आएगा ही नहीं, engine ओवर कूल होने लगेगा, engine इतना ज्यादा ठंडा होने लगेगा कि ईसीएम को लगेगा कि engine जो है वो कोल्ड कंडीशन में कश्मीर में खड़ा हुआ है वहां पर, तो हम इसमें ज्यादा फ्यूल देते रहें, तो उससे engine में अनबर्न्ड फ्यूल रहेगा और इस वजह से engine सही टेम्परेचर पर नहीं आ पाएगा, सही माइलेज नहीं दे पाएगा, सही से कंबशन नहीं हो पाएगा, एफिशिएंसी ओवरऑल engine की बिगड़ जाएगी। तो इस वजह से कंपनी जो है coolant का फ्लो 70-80 डिग्रीज तक, जब तक engine ऑपरेटिंग टेम्परेचर तक ना आ जाए तब तक रोक के रखती है कि engine पूरा हीट होने दो, पहले हीट हो जाए, उसके बाद हम जब हीट हो जाएगा तो thermostat जैसे ही खुलेगा तो thermostat खुलने के बाद जो है coolant फ्लो करने लगेगा। और जाहिर सी बात है जब liquid cooled मोटरसाइकिल उसमें बड़ा सा radiator दिया है तो बड़े से radiator पे कंपनी फैन भी लगाकर देती है कि अगर आप तेज स्पीड में नहीं चला रहे हैं मोटरसाइकिल को, आप ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, तो जाहिर सी बात है radiator पे हवा नहीं लगेगी और हवा नहीं लगेगी तो ओवर हीटिंग होने लगेगी। तो कंपनी उसमें फैन लगाती है और फैन में कुछ डिग्री सेट करके रखती है कंपनी अपने ईसीएम में, जो गाड़ी का कंप्यूटर होता है, कि 102 डिग्री पे, 103 डिग्री पे जब भी engine टेम्परेचर सेंसर इतना बता दे 102 डिग्री 103 डिग्री, तो उस पर जो है फैन को टर्न ऑन कर देती है। तो फैन को टर्न ऑन करने से radiator में जो कूलिंग है वो बनी रहती है, चाहे आप भगा रहे हो गाड़ी या रुकी हुई हो गाड़ी। अब लिक्विड कूलिंग सिस्टम के सबसे बड़ा फायदा तो यही रहता है, लिक्विड कूलिंग सिस्टम बहुत शानदार तरीके से engine को कूल रखने में कोशिश करता है। चाहे बड़ी बड़ी कार के engine देख लें आप, चाहे बड़ी बड़ी मोटरसाइकिल्स, हाई एंड मोटरसाइकिल्स देख लें, लिक्विड कूलिंग सिस्टम जो है वो सब में काम कर जाता है, सब में इफेक्टिव रहता है। तो जितने भी हाई रेविंग मोटरसाइकिल engine रहते हैं उनमें जो है कंपनी लिक्विड कूलिंग ही प्रेफर करती है ताकि वो अच्छे से कूल रखे engine को और engine अच्छी एफिशिएंसी में काम कर पाए। लेकिन लिक्विड कूलिंग में जब मैंने आपको बता दिया thermostat होता है, waterpump होता है, एक और thermostat होता है जो टेम्परेचर गॉज रहता है वो रहता है, फैंस लगे रहते हैं, बड़ा सा radiator लगा रहता है, तो ये सब चीज़ें कंपनी को बढ़ाने में ऑब्वियसली पैसा लगता है। तो जब पैसा लगेगा कंपनी को तो गाड़ी की कॉस्ट बढ़ जाती है। तो लिक्विड कूलिंग का नुकसान यही है कि गाड़ी की एक तो कॉस्ट बढ़ गई, चलिए अब हम इतनी बड़ी गाड़ी ले रहे हैं जो ज़्यादा बड़ा engine है, हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, तो कूलिंग सिस्टम का भी हम पैसा दे देंगे। लेकिन इसमें जो है ये ईजी टू मेंटेन नहीं रहता। जैसे कि मैंने एयर कूलिंग और ऑयल कूलिंग का कहा कि हाँ भाई ईजी टू मेंटेन है, बार बार की परेशानी नहीं देते। लेकिन लिक्विड कूलिंग जो है वो कभी भी कुछ भी हो जाता है उसमें, तो ईजी टू मेंटेन वो नहीं रहता है। आपको coolant भी चेंज करना पड़ेगा, radiator के अंदर रस्ट भी आएगा, वो भी आपको साफ करना पड़ेगा, radiator को फ्लश भी करना पड़ेगा, कभी waterpump भी खराब हो जाता है, कभी thermostat भी खराब हो जाता है। तो लिक्विड कूलिंग जो है ओवरऑल उसको आपको देख संभाल कर चलना पड़ता है और गाड़ी को सही वक्त पर मेंटेन करते रहेंगे तो ही लिक्विड कूलिंग सिस्टम सही से काम करता रहेगा। अब लिक्विड कूलिंग सिस्टम में मोस्टली मैंने सुना है बहुत से लोगों के साथ ये चीज भी हो जाती है, ये इंसिडेंट एक्सीडेंट जो बोल रहे हैं आप वो हो जाता है कि ऑयल में जो है coolant मिक्स होने लगता है engine ऑयल में, और engine ऑयल में जब coolant मिक्स होता है तो ऑयल की लुब्रिकेशन कैपेबिलिटी होती है खत्म, और आप गाड़ी को चलाते रहते हैं, आपको ये बात पता नहीं रहती और engine हो जाता है सीज। तो ये इस वजह से होता है क्योंकि लिक्विड कूलिंग सिस्टम में ऑब्वियसली coolant अंदर फ्लो कर रहा है आसपास engine के, तो कंपनी जो है उसके बीच में सील्स देती है, हेड गैस्केट रहती है जो कि coolant को ऑयल के साथ मिक्स नहीं होने देती। लेकिन अगर कभी अनफॉर्चुनेटली अगर ऐसा कुछ कभी हो जाता है, आपके engine में बहुत ज़्यादा हीट कर गया या कोई ओरिंग बर्स्ट हो गई या कोई होज बर्स्ट हो गया या हेड गैस्केट खराब हो गई अंदर की, तो जो coolant है वो अपनी जगह बना लेता है कहाँ, ऑयल के अंदर जाने की, तो वहां पर ऑयल के साथ मिक्स होने लगता है, तो engine ऑयल वाइट हो जाता है। तो एक चीज़ और चेक करें, अगर आपकी मोटरसाइकिल पुरानी है तो engine ऑयल चेक करते रहें कि engine ऑयल में व्हाइट कलर का फेन तो नहीं आया, engine ऑयल व्हाइट तो नहीं हुआ है। तो अब आप जो मोटरसाइकिल खरीदने जा रहे हैं आपको उसमें कौन से कूलिंग सिस्टम की जरूरत है। ऑब्वियसली आपकी मर्जी से तो कंपनी उसमें कूलिंग सिस्टम नहीं लगा कर देगी, मगर ऑब्वियसली इंजीनियर्स को पता है कि ये engine जो है कितना हीट करेगा। लेकिन अगर आपको पता है कि आप ज्यादा लॉन्ग राइड्स करते हैं तो आप थोड़ी ऐसी मोटरसाइकिल लें जो जिसमें लिक्विड कूलिंग सिस्टम हो या कम से कम ऑयल कूलिंग सिस्टम तो हो ही, जिससे लॉन्ग राइड्स करते टाइम जो आपकी मोटरसाइकिल है वो हीट ना करे। और air cooled मोटरसाइकिल्स को आप ज्यादा टाइम तक रेड लाइनिंग नहीं करके चला सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली उसमें भी हीटिंग ज्यादा प्रोड्यूस अगर होने लगी तो air cooled engine भी सीज हो जाते हैं। लिक्विड कूलिंग में आप रेड लाइन कर सकते हैं, पर मेरे ख्याल से वो भी इतनी ज्यादा, हर चीज जो ज्यादा आप करते हैं engine के साथ, engine अब्यूज जो ज्यादा करते हैं वो engine को खराब कर देती है। तो I hope so मैंने लिक्विड कूलिंग, एयर कूलिंग और ऑयल कूलिंग आपको सही तरीके से समझा दी। आपके लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.